हेलो दोस्तों, नमस्कार। SARVGYAN ARTS CLASSES एक नए वीडियो में फिर से हम आप लोग को स्वागत करते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप लोग बिल्कुल अच्छे होंगे और अच्छे ही रहना चाहिए। तो एक और नए वीडियो में इस प्रकार से हम आप लोग को स्वागत करेंगे, क्योंकि इसमें आज हम वीडियो में बताने वाले हैं आपका class 10th का साइंस। आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में बहुत सारे कमेंट किया कि सर जो vidyasagar पब्लिकेशन के द्वारा जो set A निकाला गया है उसका साइंस का क्वेश्चन का आंसर दे दीजिए, जो 80 objective प्रश्न आपका है। तो आप ही के कहने पर हम ये वीडियो बना रहे हैं मेरे प्यारे स्टूडेंट। देखिए आपसे हम कितना मोहब्बत करते हैं। तो अगर ये वीडियो पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस करिएगा, ताकि जब भी हम आपके लिए कोई वीडियो लेकर आए तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले जाए। और वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर करिएगा। जब आप एक लाइक करते हैं तो हमें बहुत बड़ा मोटिवेट मिलता है। आप जब कमेंट करते हैं तो आपके लिए हम इतना मेहनत करके एक वीडियो अपलोड करते हैं, तो इस चैनल को ग्रो करने के लिए आप तो मदद कर ही सकते हैं मेरे डियर स्टूडेंट। तो देखिए आपका 80 प्रश्नों का इसमें हम सही सही जवाब देने वाले हैं। और इसके बाद देखते हैं इसमें एकदम सेम उसी प्रकार से पूछा जाता है जिस प्रकार से बोर्ड में आपको पूछेगा। क्लियर? ये देखिए आपका टीचर का फोटो है, जो हम वीडियो बना रहे हैं वही है। हम मजाक कर रहे थे भैया, जरा कमेंट कर दीजिएगा आप कि कैसा लगा मेरा मजाक। इसके बाद देखिए आपका इसमें एकदम सेम इसी प्रकार से पूछेगा मेरे डियर स्टूडेंट, कोई इसमें दिक्कत होने वाली बात नहीं है। इसमें एकदम जब देखिएगा तो बोर्ड में लिखा हुआ रहेगा कि प्रश्न संख्या 1 से 80 तक दिया गया है और प्रत्येक प्रश्न के साथ 4 विकल्प दिया हुआ रहेगा। 80 प्रश्नों में से आपका 40 प्रश्नों का ही उत्तर देना है अपने ओ एम आर सीट पर। ओ एम आर सीट पर आपका सही सही जवाब देना है। ऐसा नहीं है कि इसका आंसर बी होगा और उसको वहाँ पर हम रंग दिए उसका सी, तो चला गया आपका क्वेश्चन एगो पूरी तरह से बर्बाद हो गया आपका। इस तरह से पूरी ध्यान देना है आपको। पहला प्रश्न देखिए क्या कहता है। पहला प्रश्न, ज़्यादा वीडियो लंबा चला जाएगा इसलिए ज़्यादा हम बोलेंगे नहीं। पहला प्रश्न कहता है कि किसी कार, किसी कार का अग्रदीप में प्रयुक्त दर्पण निम्नलिखित में कौन होता है? तो ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, उत्तल दर्पण होता है। क्या हो, सॉरी, क्या होता है? तो अवतल दर्पण होता है। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। पहला पर जो क्वेश्चन है उसका आंसर होगा अवतल दर्पण। कौन सा दर्पण हो जाएगा? अवतल दर्पण होगा। क्लियर? इसके बाद देखते हैं आपका ऑप्शन नंबर ए, दूसरा नंबर क्वेश्चन। दूसरा नंबर क्वेश्चन जो है इसे कहता है कि निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से किस लेंस को अभिसारी लेंस कहते हैं? तो किस लेंस को अभिसारी लेंस कहेंगे? तो उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस कहेंगे। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही आंसर है। 3 नंबर प्रश्न देखिए कहता है दर्पण का सूत्र क्या होता है? तो दर्पण का सूत्र पूछा है तो दर्पण का सूत्र होता है वन बटा भी प्लस वन बटा यू बराबर वन बटा एफ। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही आंसर है मेरे डियर स्टूडेंट। वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, अपने दोस्तों में भी वीडियो को शेयर करिएगा। बहुत मेहनत लगता है वीडियो बनाने में मेरे प्यारे दोस्तों स्टूडेंटों।
इसके बाद देखिए चार नंबर प्रश्न है, गोलीय दर्पण के परावर्तक पृष्ठ की वृत्ताकार सीमा रेखा का व्यास क्या कहलाता है? तो व्यास क्या कहलाएगा? तो कहलाएगा गोलीय दर्पण का द्वारक कहलाएगा। ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही आंसर है। पाँच नंबर प्रश्न, किसी माध्यम के अपवर्तनांक का मान होता है, तो ये क्या होता है? अपवर्तनांक का मान क्या होगा? तो पाँच नंबर प्रश्न का ऑप्शन हो जाएगा आपका बी नंबर सही हो जाएगा, इसका सही answer option B correct answer है। इसके बाद देखते हैं छह नंबर प्रश्न, एक मीटर फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस की क्षमता क्या होगी? एक मीटर दूरी वाले फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस की जो क्षमता है वह क्या होगा, ये आपका क्वेश्चन पूछा गया है। तो उसका होगा वन डी, क्या होगा? वन डी, ऑप्शन डी मतलब डायोप्टर होता है। क्लियर। इसके बाद देखिए सात नंबर प्रश्न कहता है कि अवतल दर्पण को फो अवतल दर्पण को फोकस दूरी होती है। अवतल दर्पण को फोकस दूरी क्या होती है? तो अवतल दर्पण के फोकस दूरी होती है आपका ऋणात्मक होगा। क्या होगा? ऋणात्मक। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही आंसर है। इसके बाद देखिए आपका आठ नंबर प्रश्न है। आठ नंबर प्रश्न जो है आपका कि फोटोग्राफी कैमरा का अभिदृश्य होता है। फोटोग्राफी कैमरा का अभिदृश्य क्या होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? आठ नंबर प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी उत्तल लेंस। उत्तल लेंस इसका सही आंसर है। नौ नंबर प्रश्न देखिए, नौ नंबर प्रश्न पूछा इसमें कि स्पेक्ट्रम में किस रंग की किरण का विद्युत विद्युत विचलन जो है वह झुकाव अधिक होता है। तो किसका झुकाव अधिक होगा? तो नौ नंबर प्रश्न का ऑप्शन नंबर डी होगा बैगनी के। किसका? बैगनी। ऑप्शन डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नौ नंबर प्रश्न का दस नंबर प्रश्न देखिए, दस नंबर प्रश्न पूछा है आपका। दस नंबर प्रश्न में कहा है कि प्रकाश के किस रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है? तो किसका रंग सबसे अधिक तरंग दैर्ध्य का सबसे अधिक होगा? तो दस ग्यारह नंबर प्रश्न जो है इस आपका इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ग्यारह नंबर प्रश्न का लाल का सबसे अधिक होता है। दस नंबर प्रश्न छोड़ दिए। दस नंबर प्रश्न किधर है? दस नंबर प्रश्न यहाँ है। दस नंबर प्रश्न देखिए, दस नंबर प्रश्न कहता है कि श्वेत रंग श्वेत रंग कितने रंगों के मेल से बना होता है? तो सात रंगों से। कितना? सात रंगों से। ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही आंसर है। ग्यारह नंबर हो गया। बारह नंबर प्रश्न देखिए, बारह नंबर प्रश्न है, कहता है स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए करने के लिए उपयोग किया जाता है। तो किसका उपयोग किया जाता है स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए? तो प्रिज्म का उपयोग किया जाता है। किसका? प्रिज्म। ऑप्शन डी सही आंसर हो गया। तेरह नंबर प्रश्न, चंद्रमा पर खड़े अंतरिक्ष यात्री को आकाश प्रतीत होता है तो कैसा प्रतीत होगा? तो काला प्रतीत होगा। ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही आंसर है। इसके बाद चौदह नंबर प्रश्न, रेटिना प्रकाश को परिवर्तित करता है। रेटिना प्रकाश को किसमें परिवर्तित करता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, विद्युत सिग्नल में। किसका? विद्युत सिग्नल में प्राप्त करता है। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आंसर है। इसके बाद पंद्रह नंबर प्रश्न कहता है टिंडल प्रभाव प्रदर्शित करता है। टिंडल प्रभाव जो है इसे प्रदर्शित करता है, तो ये करता है आपका प्रकाश का परिकिरणन, प्रकाश का परिकिरणन। ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही आंसर है। सोलह नंबर प्रश्न देखिए, सोलह नंबर प्रश्न है कि एक कूलम विद्युत आवेश कितने इलेक्ट्रॉनों में कि इलेक्ट्रॉनों में आपका समय अवशेष की के तुल्य होता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सोलह नंबर प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा कि six point two five into ten के पावर एटीन, इसका बी हो जाएगा सही आंसर। कितना हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही आंसर है। सत्रह नंबर प्रश्न, ताप बढ़ने से चालक का प्रतिरोध क्या होगा? बढ़ जाएगा, घट जाएगा, या तो बढ़ना घटना नहीं है, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी बढ़ता है। क्या होता है? बढ़ता है। ताप बढ़ेगा तो चालक का प्रतिरोध भी क्या होगा? बढ़ेगा। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही आंसर है। अठारह नंबर प्रश्न कहता है, आर रोम प्रतिरोध वाले एन प्रतिरोध का समांतर क्रम में जोड़ने पर तुल्य प्रतिरोध क्या होगा? तो उसका तुल्य प्रतिरोध क्या होगा? तो अठारह नंबर प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा कि आर बटा एन होगा। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही आंसर है। उन्नीस नंबर प्रश्न, ओम के नियम का गणितीय गणितीय रूप क्या है? ओम का नियम का गणितीय रूप क्या होगा? तो उन्नीस नंबर प्रश्न का ऑप्शन बी सही होगा कि आई बराबर भी बराबर आई बराबर भी बटा आर हो जाएगा। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आंसर। बीस नंबर प्रश्न देखिए मेरे डियर स्टूडेंट, कहता है कि फ्यूज का तार किन दो धातुओं से यानी मिश्रण से बना हुआ होता है? तो बीस नंबर प्रश्न जो है इसे आपका सीसा और टीन का बना हुआ आता है फ्यूज तार। इक्कीस नंबर प्रश्न, लघु पथन लघु पथन के समय परिपथ का प्रतिरोध कितना होगा? कम हो जाता है या तो ज़्यादा हो जाएगा या तो अधिक हो जाएगा? तो क्या हो जाएगा कि बहुत कम हो जाता है। क्या हो जाता है? बहुत कम। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आंसर है। इसके बाद देखिए बाईस नंबर प्रश्न, बाईस नंबर प्रश्न का इस तरह से दिया डायग्राम ए और बी तो इसका आंसर बताना है। तो इसका फॉर्मूला करके निकालिएगा तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा? बाईस नंबर प्रश्न का आएगा छः ओम आएगा। कितना आएगा? छः आएगा। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आंसर है। तेईस नंबर प्रश्न कहता है अमीटर का प्रतिरोध होता है। अमीटर का प्रतिरोध कैसा होगा? छोटा होगा, बहुत छोटा होगा, बड़ा होगा, इनमें से कोई नहीं होगा। तो इसका आंसर हो जाएगा कि छोटा हो जाएगा। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही आंसर है। चौबीस नंबर, विद्युत परिपथ में दो बिंदुओं के बीच का विभवांतर मापने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? विद्युत विभवांतर को मापने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो चौबीस नंबर प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा कि वोल्ट मीटर का उपयोग किया जाता है। किसका? वोल्ट मीटर। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आंसर है। पच्चीस नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से या निम्नांकित में से कौन सा पद विद्युत प्रतिरोध प्रतिपथ में विद्युत शक्ति को पर निरूपित करता है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो पच्चीस नंबर प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा option number A. Option number A F बराबर आर हो जाएगा। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही आंसर। छब्बीस नंबर प्रश्न का कहता है अतिभारण के समय विद्युत परिपथ में विद्युत धारा का मान होता है, तो विद्युत धारा का मान क्या होता है? तो इस छब्बीस नंबर प्रश्न का सही आंसर क्या हो जाएगा? तो छब्बीस नंबर प्रश्न जो है इसे आपका इसका सही आंसर हो जाएगा आपका बहुत अधिक बढ़ जाता है, बहुत अधिक बढ़ जाता है। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही आंसर है। वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा मेरे प्यारे स्टूडेंट। सत्ताईस नंबर प्रश्न, किसी प्रोटॉन का कौन सा गुण किसी चुंबकीय क्षेत्र में मुक्त गति करते समय परिवर्तित नहीं कर हो सकता है? इसका सही आंसर सत्ताईस नंबर प्रश्न का सत्ताईस नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए चाल। क्या हो जाएगा? चाल। केवल हम इसका आंसर दे रहे हैं, ज़्यादा इसमें हम परिभाषित या तो एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। अट्ठाईस नंबर प्रश्न कहता है कि विद्युत जनित कार्य करता है तो किस पर कार्य करता है? विद्युत जनित कार्य करता है तो ऊर्जा के प्रवर्तक की तरह कार्य करता है। ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही आंसर है। तीस नंबर प्रश्न, चुंबक के विभाजित ध्रुव के बीच क्या होता है? आकर्षक होता है, विकर्षक होता है? तो आकर्षक होगा इसका सही आंसर ऑप्शन है, इसका बिल्कुल सही आंसर है। तीस नंबर प्रश्न है, एयर कंडीशनर में कितने एम्पियर का फ्यूज लगाया जाता है? जो एयर कंडीशन जो होता है आपका एसी वगैरह, उसमें कितना एम्पियर का फ्यूज लगाया जाता है? तो तीस नंबर प्रश्न का सही आंसर होगा कि आपका पंद्रह एम्पियर का लगाया जाता है। कितना? पंद्रह एम्पियर, ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आंसर। इकतीस नंबर प्रश्न कहता है डायनेमो परिवर्तित करता है, तो डायनेमो जो है इस यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है, ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आंसर है। बत्तीस नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से किस धातु से सोलर सेल बनाया जाता है? तो किस धातु से सोलर सेल बनाया जाएगा? तो बत्तीस नंबर प्रश्न का हो जाएगा आपका सिलिकॉन का बना हुआ रहता है, ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही आंसर है। तैंतीस नंबर प्रश्न, सौर कुकर के लिए कौन सा दर्पण सर्वाधिक उपयुक्त है? तो तैंतीस नंबर प्रश्न का जो है इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, आप समतल दर्पण का। किसका? समतल दर्पण। चौंतीस नंबर प्रश्न कहता है जैव द्रव्यमान ऊर्जा का स्रोत निम्नलिखित में कौन है? तो जैव द्रव्यमान जो है ऊर्जा का स्रोत निम्नलिखित में से कौन होगा? तो चौंतीस नंबर प्रश्न का सही आंसर क्या हो जाएगा बाबू? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बायोगैस होगा। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आंसर चौंतीस नंबर प्रश्न का ऑप्शन बी। इसके बाद देखते हैं पैंतीस नंबर प्रश्न, प्राकृतिक गैस के प्राकृतिक गैस ऊर्जा के कैसा स्रोत है? तो अनवीकरणीय है, अनवीकरणीय, ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही आंसर है। इसके बाद देखते हैं आपका नेक्स्ट प्रश्न, छत्तीस नंबर प्रश्न। छत्तीस नंबर प्रश्न कहता है कि प्राकृतिक में प्राकृतिक में पृथ्वी पर प्राकृतिक प्राकृतिक में पृथ्वी पर ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? तो ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी सूर्य प्रकाश। क्या हो जाएगा? सूर्य प्रकाश। सैंतीस नंबर प्रश्न, संगमरमर का रासायनिक सूत्र क्या है? ये आपका सेट बी में भी पूछा है, सेट वन में भी पूछा है, आप इसको याद रखना है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? संगमरमर का रासायनिक सूत्र रट लेना है आपको, ऑप्शन सी हो जाएगा, C S C O three, C S C O three, option C इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखिए कहता है कि आपका अभिक्रिया कराना है कि F E two O three plus C three C O, इसके बाद इसके अभिक्रिया कराएंगे तो क्या उत्पन्न होगा, क्या अवकारक बनेगा? तो ये अड़तीस नंबर प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा option number B, C O बनेगा। क्या बनेगा? सी ओ बनेगा, ठीक है। उनचालीस नंबर प्रश्न देखिए, कहता है निम्नलिखित में से कौन समीकरण संतुलित नहीं है? इनमें से बताना है कौन सा जो समीकरण है वो संतुलित नहीं है। तो उनचालीस नंबर प्रश्न का ऑप्शन डी हो जाएगा, ये आपका नहीं है संतुलित, याद रखना है आपको, इसको देख लीजिएगा आप लोग। इसके बाद देखिए चालीस नंबर प्रश्न है, red cross red redox sorry redox जो है, रेडॉक्स अभिक्रिया में है, तो किसमें अभिक्रिया में है? तो हो जाएगा ये ऑक्सीकरण और अवकरण के साथ होता है, ऑक्सीकरण और अवकरण के साथ साथ होता है। क्लियर, ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। इकतालीस नंबर प्रश्न, प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया में, प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया में ये जो है इसे प्रकाश का अन्वेषण अवशोषण होता है। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही आंसर है। बयालीस नंबर प्रश्न, सिल्वर क्लोराइड का रंग होता है, सिल्वर क्लोराइड का जो रंग है वो कैसा होगा? तो सिल्वर क्लोराइड का जो रंग होता है वह श्वेत होता है। कैसा होता है? श्वेत होता है। ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही आंसर है। तैंतालीस नंबर प्रश्न, शरीर में भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो शरीर में जो भोजन पचता है वो किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो तैंतालीस नंबर प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा उपचयन है। कैसा है? उपचयन। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही आंसर है। चौवालीस नंबर प्रश्न, ऑक्जेलिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत क्या है? ऑक्जेलिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत पूछ रहा है बाबू, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? चौवालीस नंबर प्रश्न का ऑप्शन बी हो जाएगा टमाटर। टमाटर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो ऑक्जेलिक अम्ल पाया जाता है। पैंतालीस नंबर प्रश्न, किस रासायनिक यौगिक को गर्म कर गर्म करने पर प्लास्टर ऑफ पेरिस प्राप्त होता है? किसे गर्म करेंगे तो प्लास्टर ऑफ पेरिस प्राप्त होगा? तो पैंतालीस नंबर प्रश्न का ऑप्शन बी सही हो जाएगा आंसर। जिप्सम को गर्म करेंगे तो प्लास्टर ऑफ पेरिस आएगा। क्या आएगा? प्लास्टर ऑफ पेरिस। पैंतालीस नंबर प्रश्न का ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर है। छियालीस नंबर प्रश्न, सल्फ्यूरिक अम्ल का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो H two S O four होता है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है H two S O four. इसके बाद सैंतालीस नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में कौन भस्म नहीं है? निम्नलिखित में से बताना है कि कौन जो है सो भस्म नहीं है। तो ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही answer N A C L है। क्या है? एन ए सी एल यानी सोडियम क्लोराइड। अड़तालीस नंबर प्रश्न, लौंग तेल किस प्रकार की सूचक है? लौंग तेल जो है इसे किस प्रकार की सूचक है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी गंधीय है। कैसा है? गंधीय। उनचास नंबर प्रश्न, हाइड्रोजन के दो परमाणुओं के बीच कितने आबंध बनते हैं? तो हाइड्रोजन के दो परमाणुओं के बीच कितने आबंध बनते हैं? तो एक आबंध बनते हैं। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही आंसर है। आइए देखते हैं इसके बाद पचास नंबर प्रश्न। पचास नंबर प्रश्न कहता है बॉक्साइट किस धातु का महत्वपूर्ण अयस्क है? तो एल्युमिनियम का बॉक्साइट है, एल्युमिनियम का बॉक्साइट, इसको याद रखना ऑप्शन नंबर सी। पचास नंबर प्रश्न का ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। इक्यावन नंबर प्रश्न कहता है कि पारे का अयस्क है, तो पारे का अयस्क क्या होगा? इक्यावन नंबर प्रश्न का, इक्यावन नंबर प्रश्न का ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, सिनेबार होगा। क्या होगा? सिनेबार। इसके बाद देखिए आपका बावन नंबर प्रश्न कहता है कि निम्नलिखित में कौन आयनिक यौगिक है? तो निम्नलिखित में कौन आयनिक यौगिक है? तो हो जाएगा आपका K C L potassium chloride, option C इसका सही आंसर हो जाएगा। तिरपन नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी धातु द्विधर्मीय ऑक्साइड बनाता है? इनमें से बताना है कौन सा जो धातु है वह द्विधर्मीय ऑक्साइड बनाता है। तो तिरपन नंबर प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा एल्युमिनियम। क्या हो जाएगा? एल्युमिनियम हो जाएगा।
चौवन नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में कौन सा धातु तनु नाइट्रिक अम्ल से अभिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस मुक्त कर सकता है? तो चौवन नंबर प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा my dear student आपका option number C M N हो जाएगा। कौन हो जाएगा? एम एन। पचपन नंबर प्रश्न, जल के वैद्युत अपघटन में कैथोड पर कौन सी गैस मुक्त होती है? तो पचपन नंबर प्रश्न का बिल्कुल सही और करेक्ट आंसर हो जाएगा हाइड्रोजन। क्या हो जाएगा? हाइड्रोजन। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आंसर है। इसके बाद छप्पन नंबर प्रश्न देखिए, छप्पन नंबर प्रश्न कहता है निम्नलिखित इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचनाओं में कौन सल्फर आयन का इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना हो सकती है? तो इसका सही आंसर छप्पन नंबर प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, याद रखना ये वाला। और संतावन नंबर प्रश्न, गंधक की परमाणु संख्या कितनी होती है? तो गंधक का परमाणु संख्या जो है सो होता है आपका सोलह होता है। कितना होता है? सोलह। अंठावन नंबर प्रश्न, निम्नलिखित संकेत द्वारा व्यापक तत्वों की कौन सा धातु है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा बाबू? अंठावन नंबर प्रश्न का हमारे प्रिय स्टूडेंट, तो ऑप्शन बी हो जाएगा इसका सही आंसर। उनसठ नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा युग में एकल विस्थापन अभिक्रिया प्रदर्शित करता है? तो इसका सही आंसर उनसठ नंबर प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, याद रखना ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद देखते हैं अगला प्रश्न, साठ नंबर प्रश्न। साठ नंबर प्रश्न है कि ग्लूकोज के एक अणु में ऑक्सीजन के कितने परमाणु पाए जाते हैं या होते हैं? ये आपका ग्रुप डी की 2018 में भी एक क्वेश्चन पूछा था। और ये आपका सोच लीजिए कि अगर जो आप दसवां की तैयारी करते हैं साइंस और सभी चीज़ का, तो आपका आगे चल के जब जॉब की तैयारी करिएगा तो उसमें आपका एक परसेंट भी दिक्कत नहीं होगा, ये मेरा वादा है। बस जितना पढ़ाया जाता है आप उतना सब चीज़ को ग्रहण करते चलिए। और इसमें देखिए इसका जो पूछा है कि ग्लूकोज के एक कण के ऑक्सीजन के कितने परमाणु होते हैं, तो साठ नंबर प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा my dear student क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आंसर छः होता है। कितना? छः। इकसठ नंबर प्रश्न, कार्बनिक यौगिक में कार्बन की संयोजकता होती है। कार्बनिक यौगिक में कार्बन की संयोजकता क्या होती है? तो इकसठ नंबर प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा आपका, इकसठ नंबर प्रश्न का सही आंसर ऑप्शन नंबर बी, ये भी इसका कितना होगा? चार। इसके बाद देखिए बासठ नंबर प्रश्न, अनुसूत्र सी फाइव एच बारह के कितने श्रृंखला समन्वयी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बासठ नंबर प्रश्न का सही आंसर ऑप्शन नंबर बी, तीन को होता है। कितना? तीन। तिरसठ नंबर, डालडा में उपस्थित वसा अम्ल किस प्रकृति का होता है? ये आपको बताना है। तो किस प्रकृति का होता है? तिरसठ नंबर प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, संतृप्त होता है। क्या होता है? संतृप्त। चौसठ नंबर प्रश्न देखते हैं, कहता है चौसठ नंबर प्रश्न है कि क्लोरीन के परमाणु की ब्रह्मतम कक्षा में इलेक्ट्रॉनिक की संख्या कितनी होगी? तो कितना होगा चौसठ नंबर प्रश्न का सही आंसर? तो चौसठ नंबर प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, सात हो जाएगा। पैंसठ नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में अक्रिय गैस कौन है? तो निम्नलिखित में अक्रिय गैस जो है इसे कौन हो जाएगा? तो पैंसठ नंबर प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, हीलियम जो है इसे अक्रिय गैस है। छियासठ नंबर प्रश्न, द्वितीय आवर्त में तत्वों के लिए कौन सा सेल बहतम है? तो कौन सा सेल बहतम है? तो छियासठ नंबर प्रश्न का सही आंसर क्या हो जाएगा? तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा? Option number B.
सड़सठ नंबर प्रश्न, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया किसमें होती है? फसलों में, हरे पौधे में, जंतुओं में, परजीवियों में। तो सड़सठ नंबर हो जाएगा ऑप्शन सी, हरे पौधे में होते हैं। अड़सठ नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में किसे कोशिका का ऊर्जा मुद्रा के रूप में जाना जाता है? तो क्या हो जाएगा इसका सही आंसर? अड़सठ नंबर प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा एटीपी के रूप में। किसे? एटीपी। एटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि कितना पढ़ रहे हैं आप लोग, वो आपसे पता चलेगा। जरा देखते हैं। उनहत्तर नंबर प्रश्न, पादप में फ्लोएम उत्तरदायी होता है। तो पादप में फ्लोएम उत्तरदायी होता है तो क्या उत्तरदायी होता है? तो ये होता है भोजन संवहन। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आंसर है। सत्तर नंबर प्रश्न, रक्त का थक्का बनाने में सहायक होता है। तो रक्त का थक्का बनाने में जो सहायक होता है वह क्या होता है? तो रक्त बिंबाणु होता है। इकहत्तर नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में प्रोटीन पाचन, प्रोटीन पाचन एंजाइम नहीं है। तो प्रोटीन पाचन एंजाइम नहीं है। इकहत्तर नंबर प्रश्न का सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका ऑप्शन नंबर डी होगा, क्या हो जाएगा? लाइपेज हो जाएगा, लाइपेज, ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही आंसर है। बहत्तर नंबर प्रश्न, मानव आहार नाल का सबसे लंबा भाग है। तो मानव आहार का सबसे लंबा भाग क्या होगा? तो छोटी आंत हो जाएगा। क्या हो जाएगा? छोटी आंत। छोटी आंत की लंबाई कितना है? कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताइएगा आप लोग कितना है इसे। इसके बाद देखते हैं मेरे प्यारे स्टूडेंट आपका तिहत्तर नंबर प्रश्न कहता है किस जीव में हीमोग्लोबिन नहीं होता है? तो किस जीव में हीमोग्लोबिन नहीं होगा? तो तिहत्तर नंबर प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा कि मक्खी में जो है वह हीमोग्लोबिन नहीं होता है। चौहत्तर नंबर प्रश्न, जीव की एक, एक महत्वपूर्ण विशेषता क्या होती है? तो जीव की एक महत्वपूर्ण विशेषता क्या होगा? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, क्या हो जाएगा? समन्वय हो जाएगा। ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही आंसर है। पचहत्तर नंबर प्रश्न, एंड्रोजेन क्या है? एंड्रोजेन क्या है बताना है आपको, एंड्रोजेन क्या है? तो ये है आपका नरलिंग हार्मोन है, नरलिंग हार्मोन। छिहत्तर नंबर प्रश्न कहता है मेरुरज्जु निकलता है। तो मेरुरज्जु निकलता है कहाँ से निकलता है मेरुरज्जु? तो ये निकलता है आपका मेडुला से। कहाँ से? मेडुला, ऑप्शन डी सही आंसर है। सतहत्तर नंबर प्रश्न कहता है कि हमारे शरीर में विभिन्न जैविक कार्यों का नियंत्रण होता है, तो किसके द्वारा नियंत्रण होता है? ये आपका क्वेश्चन पूछा है। तो सतहत्तर नंबर प्रश्न का होगा कि तंत्रिका एवं रसायनों दोनों द्वारा होता है। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही आंसर, ऑप्शन सी हो जाएगा। इसके बाद देखिए अठहत्तर नंबर प्रश्न कहता है कि मास्टर ग्रंथि कहलाता है, तो पिट्यूटरी ग्लैंड को मास्टर ग्रंथि कहते हैं, इसको छोटी ग्रंथि भी बोला जाता है। क्लियर है, ऑप्शन सही आंसर हो गया ये। उनासी नंबर प्रश्न है, कहता है कौन सी ग्रंथि अंतःस्रावी एवं बहिर्स्रावी दोनों है? तो इसी से बताना है कौन सा ग्रंथि जो है इसे अंतःस्रावी या बहिर्स्रावी है, तो हो जाएगा आपका अग्नाशय जो है इसे अंतःस्रावी या बहिर्स्रावी दोनों है। अस्सी नंबर प्रश्न, किण्वन क्रिया पाई जाती है, तो किसमें किण्वन क्रिया पाई जाएगी? तो ईस्ट में पाई जाएगी। ये था आपका vidyasagar का अस्सी objective प्रश्न। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताएं। अगला वीडियो आपका किस टॉपिक पर चाहिए, किस सिलेबस के चाहिए और कैसा चाहिए, ये भी आपको कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिर से कह रहे हैं आपको कि अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर करिएगा और 2024 के bihar board में झंडा आप ही गाड़िएगा, ये मेरा वादा है। केवल वीडियो को आप शांति से अंत तक जरूर देखिए, जितना वीडियो हम दे रहे हैं आपको, क्लास ट्वेल्थ के हो चाहे class 10th का हो।
चलिए आप हमें मोटिवेट कर लिए कि वीडियो को एक लाइक जरूर करिएगा। हमें दीजिए इजाज़त, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। मिलते हैं किसी एक नए वीडियो में एक नए जोश के साथ।